क्रिस्त में प्यारे भाई और बहनों, आप सबों को जय यीशु। आज के दिन हम मनन चिंतन के लिए लेंगे संत योहन का सुसमाचार अध्याय 3 पद संख्या 30। यह उचित है कि वे बढ़ते जाए और मैं घटता जाऊं। प्यारे भाई और बहनों, सेंट जॉन द बैप्टिस्ट ने बहुत शक्तिशाली, बहुत प्रभावशाली एक वचन कहा कि मुझ में प्रभु बढ़ता जाए और मैं घटता जाऊं। ये वचन हमारे दिल में, हमारे दिमाग में, हमारे पूरे जीवन में, हमारे अस्तित्व में गूंजना चाहिए कि मुझ में प्रभु बढ़ता जाए और मैं घटता जाऊं। यह एक ऐसा वाक्य है जिसे हम दो भाग में तोड़ सकते हैं। आज के दिन मनन चिंतन के लिए हम पहला भाग लेंगे, वह मुझ में बढ़ता जाए। जब हम कहें कि हमारे जीवन में प्रभु यीशु बढ़ता जाए, तब हमारे जीवन में सबसे ज़्यादा प्राथमिकता हम प्रभु को देते हैं। प्रभु ने कैसे सोचा, प्रभु ने कैसे किया, पूर्ण रूप से प्रभु के जैसे जीने की कोशिश करें। हम प्रभु की इच्छा के अनुसार, प्रभु के रूप के अनुसार अपने आप को बदल दे। आइए आज के दिन हम देखें कि प्रभु कैसे जीते थे। पहला हम देखें प्रभु क्या देखते थे, कैसे देखते थे। प्रभु हमेशा लोगों के टूटे हुए दिलों को, एक पश्चातापी हृदय को हमेशा ध्यान देते थे। जब वो आदमी पैरालाइज्ड 38 इयर्स से वहाँ पड़ा था, उसने नहीं पूछा प्रभु से मुझे चंगाई चाहिए, लेकिन प्रभु ने उसके हृदय को देखा, प्रभु ने उसे जाना। हम प्रभु के जैसे चले, वॉक लाइक जीसस। प्रभु कैसे चलते थे? वो सत्य में चलते थे, वो प्रकाश में चलते थे, उनमें अंधेरा नहीं था। वो जो कुछ करते थे पब्लिकली करते थे, लोगों की भलाई के लिए करते थे। तीसरी बात, प्रभु की तरह हम बातें करें। संत योहन के सुसमाचार अध्याय 7 पद संख्या 46 में हम देखते हैं, प्रभु के बारे में लोग कहते हैं कि इनके जैसा आज तक कोई बोला नहीं है। प्रभु का हाँ हाँ होता था, प्रभु का ना ना होता था। वे हमेशा सत्य ही बोलते थे, सत्य के अलावा और कुछ नहीं बोलते थे। हम प्रभु की तरह लोगों को माफ करें। अगर हम संत योहन का सुसमाचार अध्याय 8 में देखेंगे, वहां पर एक स्त्री व्यभिचार में पकड़ी हुई प्रभु के पास आते हैं। प्रभु उनसे कोई प्रश्न नहीं करते।
लोग हजारों प्रश्न, हजारों चीजें उस स्त्री के बारे में पूछते हैं, बोलते हैं, लेकिन प्रभु मौन बैठे हैं। प्रभु ने उसके पापों को देखा, लेकिन प्रभु ने उसके पापों को देखा और फिर भी चुप रहे। प्रभु ने हर पापी को क्षमा दी है। कभी भी उन्होंने कैसे किया, क्या किया, कितना किया, क्यों किया, यह प्रभु ने नहीं देखा। हम सूली पर भी प्रभु को देख सकते हैं जो अपने शत्रुओं को पूर्ण रूप से माफ करते हैं। फिर हम देखेंगे कि प्रभु कैसे काम करते थे। प्रभु हमेशा पिता की इच्छा के अनुसार काम करते थे। प्रभु की इच्छा के अनुसार हम कभी नहीं देख पाएंगे कि प्रभु ने कुछ किया है। प्रभु हमेशा पिता की इच्छा के अनुसार ईमानदार होकर उन्होंने काम किया है। उनके काम में कभी कोई मिलावट नहीं थी। वे जब भी कुछ करते थे ईश्वर की महिमा के लिए करते थे, ईश्वर की इच्छा के लिए करते थे। फिर हम देखें कि प्रभु क्या इच्छा करते थे, प्रभु का डिजायर क्या था। प्रभु में हमेशा एक सर्वेंट एटीट्यूड रहता था। उन्हें पावर, अथॉरिटी, लोग उनकी सेवा करना ये नहीं पसंद था। उन्होंने खुद हमें सिखाया कि दूसरों का पैर धोकर वो जो गुरु थे वो एक दास बने। तो उनका मनोभाव ऐसा था कि एक दास बने रहे। और आखिरी बात मैं कहना चाहूँगी कि हम प्रभु की तरह प्रार्थना करें, हर चीज़ में प्रार्थना करें। जहाँ जहाँ हमें प्रार्थना का मौका मिलता है, हम ईश्वर की इच्छा के अनुसार ईश्वर को मन में ध्यान रखते हुए अपने पूरे जीवन को, अपने प्लान्स को प्रभु को समर्पित करते हुए प्रभु की इच्छा के अनुसार हम प्रार्थना करें। प्यारे भाई और बहनों, आज हमने देखा कि प्रभु कैसे सोचते हैं, प्रभु कैसे देखते हैं। हमें भी उसी प्रकार प्रभु को अपने जीवन में लेना है। जब हम किसी को देखते हैं जिसे हम क्षमा नहीं कर पाते, हम प्रभु को याद करें और प्रभु की तरह उसे क्षमा करें। हम हमेशा सत्य के मार्ग पर चले, जो गलत कार्य हम करते थे उसमें से हट जाए। हमारे वचन जो हम कहते हैं वो दूसरों को हमेशा जीवन दे, प्रोत्साहन दे, प्रभु की ओर लेकर आए। हम जब प्रार्थना करते हैं हमारी इच्छा के अनुसार नहीं बल्कि ईश्वर की इच्छा के अनुसार हम प्रार्थना करें। जब हम काम करते हैं तब हमें प्रभु के जैसा काम करना चाहिए। हम जहाँ काम करते हैं उस ऑफिस में, उस जगह पर हमें प्रभु को लेकर आना है, क्योंकि प्रभु वह यीशु है, वह ईश्वर है जो लेवी के ऑफिस के अंदर चला गया था। तो प्रभु आप जहाँ काम करते हैं वहाँ पे आने के लिए तैयार है। तो प्यारे भाई और बहनों, इस चालीसा में हम कोशिश करें कि प्रभु को अपने जीवन में इम्पोर्टेंस दे, सबसे ज़्यादा प्राथमिकता दे, ताकि प्रभु के समान हम भी बदल सके और हम में, हमारे अंदर, हमारे जीवन में प्रभु बढ़ता जाए।